हमारे साथ बीजेपी के नेशनल प्रवक्ता sambit patra जी है। महाराष्ट्र में शिवसेना और बीजेपी के जो खींचतान हो रही है गठबंधन को लेके, हम उस विषय में उनसे बात करेंगे। सर, मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि गठबंधन को लेकर के क्या रणनीति चल रही है, इसके बारे में आप क्या बताएँगे?
देखिए, रणनीति तय करना प्रवक्ताओं का काम नहीं होता है। हमारे जो बड़े नेता वहाँ पे हैं वो स्वाभाविक रूप से इस विषय पे चिंतन कर रहे हैं। जब भी कुछ होगा मीडिया को पहले इसकी खबर दी जाएगी।
सर, लेकिन ये गठबंधन बहुत पुराना है और मुझे लगता है कि पीएम मोदी भी इस बात से अवगत हैं कि उन्हें ये कंटिन्यू करना चाहिए इस गठबंधन को, लेकिन बीजेपी के कुछ नेता चाहते हैं कि गठबंधन ना हो और वो इंडिविजुअल महाराष्ट्र में इलेक्शन आई मीन चुनाव लड़ें।
देखिए, ये गठबंधन बहुत पुराना है, बहुत सम्मानित है, हम सब इस गठबंधन को सम्मान करते हैं। क्या निर्णय होता है ये हमारे जो वहाँ के शीर्षस्थ नेतृत्व है वो चिंतन कर रही है और सब कुछ अच्छा होगा, जो महाराष्ट्र की जनता के लिए भला होगा वैसा ही निर्णय भारतीय जनता पार्टी और शिवसेना जरूर लेगी।
प्रधानमंत्री बनने के बाद नरेंद्र मोदी ने पहला इंटरव्यू एक टीवी चैनल के जरिए कहा है, देश के लोगों को अपना संदेश पहुंचाया है कि देश के जो सारे मुसलमान हैं वो सच्चे राष्ट्रभक्त हैं, उन पे संदेह ना किया जाए, कोई सवालिया निशान ना खड़ा किया जाए। तो ये नहीं लगता है कि कहीं ना कहीं इलेक्शन से पहले जो उन्हें बोलना चाहिए था वो इलेक्शन के बाद वो कर रहे हैं? तो किस तरह के विचार वो जनता के बीच में, खास करके मुसलमान मुसलमान ग्रुप के समुदाय के बीच में वो पहुँचाना चाह रहे हैं?
उन्होंने ऐसा कह के अलकायदा को एक थप्पड़ मारा है। जिस प्रकार से अलकायदा हिंदुस्तान में रिक्रूटमेंट करना चाहती थी और वो सोच रही थी कि किसी प्रकार से वो हमारे माइनॉरिटीज़ और हिंदू के बीच में एक सेंध डालने में सफल हो जाएगी, हमारे अभिभावक नरेंद्र मोदी जी जो कि देश के प्रधानमंत्री हैं, बहुत स्पष्ट रूप से एक अलकायदा को थप्पड़ मारते हुए कहा है कि यहाँ सब देशभक्त रहते हैं, आप हमारे देश में सेंध डालने की कोशिश मत करो।
सर, जिस तरह से बीजेपी के कुछ नेता, पर्टिकुलर मैं उनका नाम नहीं लेना चाहूँगी, लेकिन फिर भी वो मुसलमान समुदाय के लिए आए दिन विवादास्पद बयान देते रहते हैं और एक तरफ नरेंद्र मोदी इस तरह की एकता की बात करते हैं कि हिंदू और मुस्लिम भाई भाई हैं, तो इस पे आप क्या कहना चाहेंगे?
नहीं, एक ही हमारा एजेंडा है। नरेंद्र मोदी जी ने भी स्पष्ट किया है, पार्टी ने भी समय समय पर स्पष्ट किया है, वो एजेंडा विकास का है, डेवलपमेंट का है, कोई दूसरा एजेंडा है ही नहीं। हम कम्युनल लाइन पे कभी भी नहीं चलते हैं और ना चलेंगे आगे।
क्या बीजेपी पार्टी सेकुलरिज्म की बात करती है हमेशा?
नहीं, 2014 में जनता ने ही बीजेपी को वोट किया है और जो मैंडेट दिया है स्वाभाविक रूप से ये दर्शाता है कि हिंदुस्तान की जनता जो कि सबसे बड़ी सेक्युलर जमात है, उसने अगर एक पार्टी को पसंद किया है तो ये पार्टी सेक्युलर है।
लेकिन सर, इलेक्शन से पहले ये बोला जा रहा था कि हमें मुस्लिम वोट वो, वोटों की ज़रूरत नहीं है, हम अकेले ही कर लेंगे, क्योंकि मोदी वेव की बात हमेशा की जा रही है। इनफैक्ट अभी तक मोदी वेव मोदी वेव हो रहा है, तो फिर इस तरह के संदेश पहुंचाने की क्या बात है? कहीं ये तो नहीं है कि मुसलमान समुदाय को एक लॉलीपॉप देने की बात हो जा रही है, हाथ मिलाने की नहीं गले मिलाने की बात तो दूर की बात है, सिर्फ लॉलीपॉप दिया जा रहा है, इस तरह के मतलब इंटरव्यू देने के बाद मोदी की तरफ़ से?
नहीं, कौन कह रहा था कि मुसलमान वोट की आवश्यकता नहीं है? सबका साथ सबके विकास की बात की गई है, सबको लेके चला गया है, हम चले हैं साथ में, और ये जो जीत मिली है ये सबके लिए मिली है। मुसलमानों ने भी वोट दिया, हिंदुओं ने भी, सिखों ने भी, ईसाइयों ने भी, सबने वोट दिया, सबका कंट्रीब्यूशन है इस मैंडेट में। तो इसे इस प्रकार का हमें बांटने का प्रयास बिल्कुल नहीं करना चाहिए। और नरेंद्र मोदी जी खुद ही मुसलमानों के लिए इतना काम करते रहे गुजरात में कि बार बार मुसलमान भाइयों ने उन्हें वहाँ जिताया है, और वहाँ आज सबसे संबल मुसलमान बंधु खड़े हैं पूरे हिंदुस्तान में। तो स्वाभाविक रूप से उनका काम बोलता है, उन्हें भाषण दे के किसी को रिझाने की आवश्यकता नहीं है।
बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बातचीत करने के लिए। तो नरेंद्र मोदी किसी जाति या समुदाय को लॉलीपॉप देने की बात नहीं कर रहे, उनका मेन एजेंडा यही है कि देश में किस तरह से विकास किया जाए और देश को किस तरह से विकास के राह पर आगे लाया जाए। कैमरामैन अनूप के साथ Priyanka Singh Rajput, जीएसटीवी, दिल्ली।